हाई दोस्टों मैं आज खिलाल लखनुम हूँ अपने बेस्प्रिंट सलील के साथ और हम और हम लोग यहाँ पर लखनुम में खिलाल यह हम लोग के अपोजी साइड में इकाना स्टेडियम है अब बैक करके देखो नो यह इकाना स्टेडियम है हाला कि बहुत ही कुपसूरत दिख रहा है और इसकी खुपसूरतिक और चाचान जो यह लखनुम सब्सक्राइब लगाती है और हाला कि यह 72 यह 70 एकर में बना हुगा है और इसकी लागट वही कि पांस सब कुछ कड़ोर के अप्रोस लगा है और इसकी कैप सीटी देखा जातो सबसे बड़ी स्टेडियम है और मेरा यह मानना है कि किर्केट के चेटर में आने वाले कल में इस स्टेडियम में बड़े बड़े इठिहास बनाये जाएंगे और वाकई में बहुत ही बेया ट्रीन और खुबसूरत इस्टेडियम है जो कि साइट पट पे इस्टिट है बाकी यह राट का टाइम है और इवाएसे भी हम जाने वाले हैं गोरत पुराज और हम इस लखनों की बहुत से ब्यूटी दिखाऊंगा यहां की लखनों में और यहां की हवाओं में एक अलग ही सुकुन मिलती है है कुछ खासियत इस साइट की जो बाकी साइटों से डिफ्रेंट इसे बनाती है मैंने बहुत से जगों पे रहा चुका हूं चाहे वह डिले हो गया ही मांचल उट्रा खंदारे आना राजस्थान चंडिकर तमाम सहरों में रहा हूं जबकि चंडिकर भी अच्छी सीटी है अगर हर सहर में कोई न कोई प्राबलम है चाहे सुध पानी का प्राबलम हो या फिर एयर पालूसन का प्राबलम हो या फिर शराव हो महंगे फूद का प्राबलम हो जबकि लखनओं में बनाती है और यहां की लोगों की बाटों में एक अलग ही मिठास होती है वैसे मेरा घर गोरगपुर में है मगर गोरगपुर का लावा अगर कहीं और घर लेने की सोचता हूँ तो मेरी पहली 24 लख़णों इस होती है और कोई भी इंसान किसी दूसरे जगा पर घर लेता है तो दो ही चीज देखता है कि जिस जगह घर ले रहा है उस जगह रहने ससो साफ इंकम और दूसरी सुकून किना मिलता है उस जगह से क्योंकि 90 पासन लोग अपने जीवन की कमाई के बहुत सा हिसा अब धापे में किसी और घर लेने में या खरिने में लगा देते हैं ताकि वह बाकी बचे हुए जो उम्र है वो उस घर में सुकून से रह सके यहां की सडके भी काफी अच्छी है और सडक के किनारे आपको फूल पोड़े काफी मातरा में देखने को मिलेंगी यहां पर हड कुछ किलिमीटर पर आपको पार्क मिल जाएगा और बहुत सी यहां भी टूरिस्ट पूरिस है जो कि घूमने और देखने के लिहास से बहुत ही अच्छा है यहाँ पर लोहिया जनेस्वल मिस पार्क, इको गार्डेन, अबेटकर पार्क, इटियार पार्क वी है बाकी यहाँ पर लगवर टीस इंजिनिरिंग कालेज, और चालिस से जाड़ा मेडिकल कालेज और कई सारी यूनिवर्सीटियां है बाकी रहने के हिसाब से यह बहुत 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 जगा है मैं ही नहीं, जबकि भार के एक डिफेंस एक्सपर्ट भी जानते हैं कि इन फ्यूसर कभी पर उसी देश से यूद ढूगा तो कभी लखणों का कोई भी नुकसान नहीं होगा यहां तक हाई पर सोने की मिसाइले ही कुछ कर सकते हैं अगर डिफेंस सिस्टम खराब हो जाए तो और हाले में लखणों के डोनों साइड प्रोवांचल एक्सपरेस हो या फिर यमना एक्सपरेस होए हो डोनों पर एयर रनवे बनागे बनाए गया है टाकि यू डिके रव अब कुछ बाते हैं जो डिफेंस रिलेट्व है जो कि हम इस वीडियो में बटाना नहीं चाहिए लखनों डरगाय की पिक है जो की बहुत ही अच्छा दिख रहा है यह चार बाग डिले स्टेशन का टॉप व्यू है जो की ऊपर से ऊपर का डेस है और यह इसे यह कहा जटा यह जटा है कि यह वी सोका सबसे बीजी स्टेशनों में से एक माना जटा इसे और जो की बहुत ही बड़ा है यह अमेड़कल मेमोरियल पार्क है जिसा हाठी पार्क भी काटे है यह लखनों की सान है अगर आपने इसे नहीं घुमा तो आपने जनाब लखनों ही नहीं घुमा इस पूरे पार्क का नियमार गुलाबी पत्थरों से हुगा है जो कि रात में रोसनी में लाट की रोसनी में बहुत ही खुब्सूरत लिखता है इस पूरे पार्क ले गुलाबी इटालियन पत्थर कपड़ियों किया गया है जो कि बहुत ही महांगे महांगे पत्थर लाक लगाया गया है यह पिक पार्क के बीच बीच से लिया गया है जब कि बहुत सुन्दर है और यहां पर बहुत से हाठियों का मोटी बनी हुई है जो कि बहुत ही बनी है और बहुत जाड़ा मात्रों बनी हुई है इसने इसे हाठिय पार्क भी कहा जाता है इस पिक से आपको इस पार्क की खुबसूटी का अंडाज लग गया होगा है इसमें बहुत सुन्दर सुन्दर फूल लगाया गया है और उन फूलों के जड़ों पे छोटे-छोटे पत्रों को इस परका सजाया गया है जो की बहुत ही परफेक्ट दिखाई देता है लखनों सौर सबको ही बहुत प्यारी लगती है जो यहाँ पर कुछ माइनों या कुछ दिनों के लिए रहने आ जाता है उसको एकड़म दिल से भाज आती है लखनों सौर यहाँ पर हर एक चीज हर कोई अपने आप में ही नवाब है और इस सहर को नवाबों का सहर लकनों इसनिए कहाए है कि इसके पीछे एक नवाब की कहानी है जिसे आज आप लोगों को जानने की कौश्च जरूर करना चाहिए आगर आप लोग वह कहानी को मालों कर लेंगे या फिर ऊहानी जा जाएंगे तो आपको वाकई में यकिन होगा कि व्राइब वाकाई में न्वाद भी ता और यहां पर लखनों में एक नदी है जो की गूमती नदी यह को वीचर करें जाती है यह लखनों की क्लाग टावर को जो कि बहुत ही खुप सुवर डिस से हैं यहां पर सरकी भी काफी चोड़ी है और ताकि लोगों को आने जाने में कोई सी भी पर करकर दिखकर नहीं होती है इसके अपोजिस साइड में सुकून से बैठने के लिए अच्छा प्लेस है इस वीडियो में पार्क में ही उपर चड़कर वीडियो बनाया जा रहा है तकि उसमें नीचे कड़े से लिखाए जा रहा है इस साइड होटल है और बाकी इस पूरे पूरे पार्क में जो भी जहां पर भी आप देखेंगे सिर्फ पिटालियन पठर का दिखाई देगा आपक आपको यह चीज वेलाना की एक नहीं तुक्ता सिर्ट नाना विए चुका जब की फिर भी एकड़ हर एक चीज आ एक बिद्डिंग इसका पूरा वैसे की वैसे हिया और यह उपर का से नहीं भुलू लिया की और यह उनले कि नीचे का जो भी आगे का सामने कड़िस है यह उस जो कि एसिया का सबसे बड़ा पार्क माना जाता है और यह 300 एकर में फैला हुआ है तथा इसके अंदर 40 एकर में वाटा जिन बनाया गया है और यहां पर तो मैं कम सकम भोट बाराया हूं तीन चार नहीं चार पांच बारा चुका हूं जबकि पूरा पार्क मैंने अभी तक घ जबता है और यहां पर घूमने के लिए साइकल से भी आप शायट भों सब्सक्राइब गूं सकते हैं या फिर पैडल भी घूम सकते हैं आप जैसे चाह वेशान सकते हैं और इतनी बड़ी है कि यहां पर वहाँ ऐसे ही बहुत टाइम लग जाता है और यहां की पेर पोड़े और पार्क घास यहां पर चाहें वहां पर आप बैसकते हैं बहुत ही खुशू रठी है इतना बड़ा है कि आपको तुनना अंदाज है यहाँ जब सबसे बड़ी पार्क है तो किना बड़ा ही होगा और एक और लखनो की एक कहाउट बहुत ही भी मस है और वह क होट यह है कि मुस्कुराई अब लखनों में हैं अगर लखनों सब आप लोगों को अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें